ओके जी, अल्लाह ताला का नाम लेके हम स्टार्ट करते हैं फाइनली आज का हमारा कोर्स फिनटेक। फिनटेक बेसिकली एक वर्ड मिल के बना है फाइनेंस और टेक्नोलॉजी से। इनके कलेक्टिव मर्जर को कहते हैं फिनटेक। इस कोर्स में आपके इंस्ट्रक्टर होंगे मिस्टर सजाद साहब एंड उसके बाद मैं आपको पढ़ाऊँगा। सो फाइनली ये जो कोर्स है इसके पीछे कॉन्सेप्ट क्या है, डिज़ाइन क्यों किया गया, थोड़ा सा इसके बारे में मैं आपको बताता चलूँ। ये कोर्स डिज़ाइन इसलिए किया गया ताकि आपकी ब्रेन की इम्प्रूवमेंट के लिए। देखें, हाँ, कोई भी इंसान जो है वो दुनिया में परफेक्ट नहीं है, सबको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत दिन ब दिन रहती है। तो दुनिया की जो बेस्ट कंपनीज हैं, चाहे फेसबुक है, गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, वो आए रोज़ आप देख रहे होंगे कि वो इस टाइम वो परफेक्ट कंपनीज हैं, वर्ल्ड के नंबर वन जो है वो पीक पे खड़ी हैं, लेकिन आए रोज़ वो अपने आप को इम्प्रूव करती हैं। क्यों इम्प्रूव करती हैं? ताकि मार्केट में बने रहने के लिए। आए रोज़ वो नए नए फीचर्स लेके आती हैं, हर साल पिछले साल के मुकाबले में वो अपने आप को बहुत ज़्यादा जो है वो इम्प्रूव करती हैं और यही इम्प्रूवमेंट उनकी ग्रोथ का सबब बनती है। और कुछ ऐसी कंपनीज जो अपने आप को इम्प्रूव नहीं करती, वो आपकी और हमारी नज़रों के सामने जो है वो इस कंपटीशन से और इस दुनिया से ही आउट हो गई हैं। सो, अगर इतनी बड़ी कंपनीज जो दुनिया की परफेक्ट हैं, इस टाइम नंबर वन है, और वो आए रोज़ अपने आप को इनोवेट करती हैं, चेंजेस लाती हैं, इंप्रूव करती हैं, तो क्या हमें एज ए स्टूडेंट इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है? क्या हमें अपने आप को ग्रो करने की ज़रूरत नहीं है? सो, इस कोर्स को डिज़ाइन करने का मकसद यही था कि आसान ज़ुबान में फाइनेंस जिन टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर फ्यूचर में खड़ा होने जा रहा है या जिन टेक्नोलॉजीज़ पे आज काम कर रहा है, जो उसकी बुनियाद है, उसके ऊपर हम डिस्कस करें और उस पर बात करें। अब जैसे कि आप नेक्स्ट स्लाइड में देख सकते हैं, ये सारी कंपनियां अभी आपकी नज़रों के सामने, अभी कुछ ही सालों की बात है कि इन्होंने अपने आप को इनोवेट नहीं किया और इम्प्रूव नहीं किया और आज हमें ये कहीं भी नज़र नहीं आती। आप ये देख सकते हैं। तो हम आज का जो लेक्चर है वो बेसिक से शुरू करेंगे, बैकग्राउंड से शुरू करेंगे, देन हम आहिस्ता आहिस्ता एडवांसमेंट की तरफ जाएंगे। सो सो फाइनली बढ़ते हैं हमारे अपने कोर्स की तरफ। फिनटेक, फाइनेंस एंड टेक्नोलॉजीज के कॉम्बिनेशन के साथ ये एक खूबसूरत लफ्ज़ बनता है। इस कोर्स में हम क्या देखेंगे? इस पूरे कोर्स में जो थ्री वीक के ऊपर कंसिस्ट है कि हम देखेंगे किस तरह जो फाइनेंशियल सेक्टर है पाकिस्तान का और दुनिया की कुछ एग्जांपल्स को हम डिस्कस करेंगे कि उसमें ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हो रही है, डिजिटल स्ट्रक्चर्स के जरिए किस तरह बुनियादें और फ्रेम्स और डिजिटल बिल्डिंग्स खड़ी की जा रही हैं जिनके ऊपर बड़े बड़े इदारे बेस करें और फ्यूचर में भी खड़े होने जा रहे हैं। दुनिया की हुकूमतें जो है वो भी अपने आप को फिजिकल से डिजिटल की तरफ लेके जा रही हैं, फाइनेंशियल सेक्टर में, रेवेन्यू के सेक्टर में, कलेक्शन के सेक्टर में।
ये सब ट्रांसफॉर्मेशन कैसे हो रही है। इसी तरह जो प्राइवेट बिजनेसेस हैं वो फिनटेक्स की फिनटेक की मदद से किस तरह ग्रो कर रहे हैं। नेशनल जो टैक्सेशन और रेवेन्यू का जो स्ट्रक्चर है प्रोविंशियल लेवल पे, फेडरल लेवल पे, लोकल लेवल पे पाकिस्तान में, उसमें फिनटेक क्या किरदार अदा कर रही है और फ्यूचर में जो पाइपलाइन में प्रोजेक्ट्स हैं उसके ऊपर हम कम्प्रीहेंसिव कई सेशंस रखेंगे। Tax evasion, tax avoidance, financial crimes को डिटेक्ट किस तरह किया जा सकता है, कम किस तरह किया जा सकता है, किस तरह इन्हें रोका जा सकता है, इन सब के ऊपर भी हम बात करेंगे इस कोर्स में। और फिनटेक्स के हवाले से जो लॉज हैं, जो रेगुलेशंस हैं, वो उनके ऊपर भी एक प्रीव्यू हम करेंगे क्या है। कुछ एप्लीकेशंस मैं आपको बताऊंगा, वो हम रियल टाइम में उन्हें यूज़ करेंगे, टेस्ट करेंगे, चेक करेंगे एंड ट्राई करेंगे। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें जो है वो हम करेंगे। सो, आज का हमारा जो टॉपिक है वो बैंकिंग सेक्टर के ऊपर है कि बैंकिंग सेक्टर जो है वो किस तरह इवॉल्व हुआ फिनटेक की मदद से। जैसे कि ये इंट्रोडक्शन है, फिनटेक का मतलब है कि टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के ज़रिए जो नए फाइनेंशियल स्ट्रक्चर खड़े किए जा रहे हैं, इस इसे फिनटेक कहते हैं। हम थोड़ा सा बैकग्राउंड से स्टार्ट करते हैं कि बैंकिंग, आज का हमारा जो टॉपिक है, टॉपिक नंबर वन, वो है fintech in banking sector. Banking sector जो है वो फाइनेंशियल टेक्नोलॉजीज के ज़रिए किस तरह इवॉल्व हुआ है पाकिस्तान में और अगला आगे क्या होने जा रहा है हमारे बैंकिंग सेक्टर में, इन सब के ऊपर आज का पूरा लेक्चर हम कंक्लूड करने वाले हैं। अगर एक दफ़ा मुझे यस के साथ आप रिप्लाई कर दे तो सो मैं सेटिस्फाई हो जाऊंगा कि सब चीज़ें सही हैं आवाज़ और कम्युनिकेशन के हवाले से। Okay, thank you Shahzeb and बाकी सब लोग, उस्मान, शुक्रिया। देखें, ये आप पिक्चर देख रहे हैं, इसमें कुछ कंपनियां आपको शो हो रही हैं। सो हम आगे बढ़ते हैं, बात शुरू करते हैं एटीएम से। सबसे पहले पाकिस्तानी बैंकिंग सेक्टर में एटीएम मशीन जो है वो लॉन्च की गई, जब फिजिकल बैंकिंग को कन्वर्ट किया गया कि आप जो है वो डिजिटली एटीएम को यूज करके जो है अपने पैसे निकलवा सकते हैं, फंड ट्रांसफर कर सकते हैं। अब ये सन 2000 का दौर था, शुरुआती दौर था जब एमसीबी ने अपनी एटीएम लॉन्च की, जो पायोनीर था एटीएम में। एटीएम का मतलब है ऑटोमेटिक टेलर मशीन। तो अब इसमें और बाद में मुतवातर दूसरे बैंकों ने ये मशीन्स लॉन्च की। अब इसमें मसला क्या आ रहा था, सबसे ज़्यादा जो इशू क्या आ रहा था एटीएम्स में, कि एटीएम मशीन तो हर बैंक ने अपनी लॉन्च कर दी, लेकिन एक अगर एमसीबी का कस्टमर था तो वो एमसीबी की ही एटीएम से पैसे विड्रा कर सकता था। इसी तरह कोई एचबीएल का कस्टमर था तो वो एचबीएल के ही जो है वो एटीएम से पैसे विड्रा कर सकता था। इस तरह अलाइड बैंक का कोई कस्टमर था तो वो अलाइड बैंक की ही एटीएम से पैसे विड्रा कर सकता था। तो यानी कि उन, अब जहाँ पे वो ब्रांचेज लोकेट थी तो वो वहीं से विड्रा कर सकते थे पैसे। तो फिर इसके बाद दो स्विचेस इंट्रोड्यूस किए गए। पाकिस्तान में मल्टीपल बैंक्स हैं तो दो ऐसे नेटवर्क इंट्रोड्यूस किए गए दो मुख्तलिफ इदारों की तरफ से, एक एम नेट के नाम से और एक वन लिंक के नाम से। सबसे पहले जो सन 2000 2001 में लॉन्च किया गया एम नेट। एम नेट मतलब एमसीबी बैंक ने ये कहा कि हम अपनी एटीएम जो है वो आप हमारा इस टाइम बड़ा नेटवर्क है तो आप हमारी एटीएम भी यूज कर सकते हैं अगर आप एम नेट की मेंबरशिप ले लें, मतलब एमसीबी के नेटवर्क की मेंबरशिप ले लें, आपके कार्ड के पीछे लिखा जाएगा एम नेट। तो अगर कोई बंदा अलाइड बैंक का कस्टमर है, एचबीएल का है, तो वो भी एम नेट के जरिए एमसीबी की एटीएम यूज कर सकता है। और अगर अलाइड बैंक पे भी एम नेट की अवेलेबिलिटी है नेटवर्क की, तो वो एमसीबी का या किसी भी बैंक का बंदा जिसके पास एम नेट की मेंबरशिप है वो उस एटीएम से भी पैसे विड्रा कर सकते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले एमसीबी ने लॉन्च किया क्योंकि उस टाइम सन 2000-2001 में उसका सबसे बड़ा नेटवर्क था। उसके बाद क्या हुआ कि वन लिंक मैदान में आया, एक ऐसी कंपनी आई जिसने कहा कि वन लिंक होना चाहिए, एक ही लिंक के जरिए जो है वो किसी भी जितने भी बैंक्स हैं उनकी एटीएम्स यूज की जा सके। एक, एक कंपनी रजिस्टर की गई, पब्लिक लिमिटेड कंपनी, उसमें मुख्तलिफ बैंकों को जो है वो मेंबरशिप दी गई कि आप हमारी अगर कोई अगर इसमें जो है एचबीएल मेंबर बनता है, एमसीबी मेंबर बनता है, एनबीपी मेंबर बनता है, यूबीएल मेंबर बनता है, तो जो भी मेंबर बैंक्स हैं उन मेंबर बैंक्स एक दूसरे की जो मशीन से पैसे विड्रा कर सकेंगे। सो, इस तरह करते करते शुरू में वन लिंक कंपनी को तीन चार बैंक्स ने ज्वाइन किया, बाद में ये जो नेटवर्क है वो बढ़ता गया बढ़ता गया और इसमें मल्टीपल बैंक्स जो है वो मेंबरशिप लेते रहे। जितना ज्यादा ये नेटवर्क बढ़ता गया उतने ज्यादा वन लिंक का जो है वो एटीएम बेस पाकिस्तान में बढ़ता गया। तो इस टाइम पे जो है वो वन लिंक के तमाम पाकिस्तान के जितने भी बैंक्स हैं, एम नेट खत्म हो चुकी है कंपनी, और जितने भी बैंक्स हैं वो वन लिंक के जो है वो मेंबर हैं, और इन्हीं बैंक्स के जो लोग हैं वो वन लिंक कंपनी को कंबाइनली ऑपरेट कर रहे हैं। वन लिंक को हम कह सकते हैं कि तमाम बैंक बैंक्स का आपस में एक नेटवर्क की सूरत में कंसोर्शियम है, मतलब एक ऐसी कंपनी है जो तमाम बैंकों के लिए एक ही सिंगल लिंक नेटवर्क प्रोवाइड कर रही है, जिसके ज़रिए कोई भी कस्टमर किसी भी बैंक का किसी दूसरे बैंक की एटीएम को यूज़ कर सकता है। तो ये स्ट्रक्चर इंट्रोड्यूस किया गया सन 2003 के बाद, 2005-7 में ये इवॉल्व होता रहा, तो ये आगे बढ़ता गया। तो ये था इब्तदाई बैंकिंग सेक्टर में रेवोल्यूशन टेक्नोलॉजी की मदद से।
फ्यूचर में जब वन लिंक जो है वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर गया तो फिर उसके बाद जो है वो फ्यूचर में जो है वो इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग भी मुतारफ़ करवाई गई मुख्तलिफ बैंकों के ज़रिए। और इसके बाद जो है वो वन लिंक के जो मेंबर बैंक थे, वन लिंक का जो कस्टमर था वो किसी भी मेंबर बैंक में पैसे ट्रांसफ़र कर सकता है, किसी भी मेंबर बैंक के बैंक का एटीएम शेयर कर सकता है, मेंबर बैंक को जो है वो कोई आ, आ, पैसे भेज सकता है। तो इस तरह से कई वन लिंक ने नए जो है वो प्रोडक्ट्स जो है वो अपने लॉन्च किए। अच्छा, ये तो थी पाकिस्तान की बात। कोई इंटरनेशनल अगर बात करें तो दो बड़े नेटवर्क्स ऐसे थे कि Visa and master card and इसके बाद आता है अमेरिकन एक्सप्रेस एंड डिस्कवर। ये चार ऐसे नेटवर्क थे जो ग्लोबली जिन्होंने एक बड़ा फाइनेंशियल नेटवर्क डेवलप किया हुआ था इंटरनेट के जरिए, जो दुनिया भर जिसके साथ वन लिंक के साथ तो पाकिस्तान के मेंबर बैंक जो है वो एसोसिएट थे, तो वीज़ा और मास्टर के साथ दुनिया भर के जो बैंक हैं वो इनके साथ एसोसिएट थे। मतलब कि अगर पाकिस्तान में आपके पास किसी वीज़ा का या मास्टर कार्ड का होलोग्राम के साथ आपके पास एटीएम कार्ड है, तो दुनिया में कहीं भी जहाँ पे वीज़ा या मास्टर एक्सेप्टेंस है तो आप उसे वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो ये नेटवर्क जो है वो दुनिया भर में पाकिस्तानी कस्टमर्स को रसाई देते हैं। तो ये दौड़ आगे चलती कि ये 1980s या उसके बाद में ये कंपनीज बनी है वीज़ा एंड मास्टर कार्ड। तो बाद में जो है वो रिसेंटली कुछ साल पहले एक चाइनीज कंपनी भी इस फील्ड में घुस गई और उसने भी अपना एक इंटरनेशनल नेटवर्क लॉन्च कर दिया जिसका नाम था यूनियन पे। तो इस टाइम वीज़ा के बाद सबसे बड़ा जो नेटवर्क है दुनिया में और सबसे ज़्यादा जो ट्रांजैक्शंस होती हैं वो यूनियन पे के ज़रिए होती हैं। और यूनियन पे ने जो है वो मास्टर कार्ड से ज़्यादा और दुनिया भर की एक तिहाई से ज़्यादा जो है उसने ट्रांजैक्शन जो है वो कवर की हुई हैं। जो प्रो चाइना कंट्रीज़ हैं वो यूनियन पे को जो है वो प्रेफर करती हैं और जो प्रो अमेरिकन कंट्रीज़ हैं वो मास्टर कार्ड वीज़ा वगैरह को प्रेफर करती हैं। अच्छा, पाकिस्तान में भी शुरुआती दौर में मतलब कि हर कार्ड के ऊपर आपको वीज़ा और मास्टर ही दिखता था, तो इंटरनेशनल मेंबरशिप जो है वो आ, लेनी पड़ती थी किसी भी कार्ड को, फिर वो इंटरनेशनली भी यूज़ हो सकता था, डोमेस्टिकली भी यूज़ हो सकता था। तो वन लिंक एक बहुत बड़ा नेटवर्क बन चुका था। उसने ये सोचा कि जब हम पाकिस्तान के अंदर अंदर जितने भी लोग हैं जो वो नहीं लेना चाहते वीज़ा की, यूनियन पे की, मास्टर कार्ड की मेंबरशिप, तो हम अपनी एक जो है वो ब्रांड लॉन्च कर देते हैं पे पाक के नाम से, एक अपना एक जो है वो नेटवर्क लॉन्च कर देते हैं कि जो पाकिस्तान में तमाम जगह पे वो यूज़ हो सके। तो वन लिंक ने रिसेंटली कुछ साल पहले जो है वो पे पाक के नाम से डोमेस्टिक लोगों को एम्पावर करने के लिए, हमारे जो प्लास्टिक कार्ड्स हैं उसे एम्पावर करने के लिए अपना एक पे पाक के नाम से डेबिट कार्ड जो है वो लॉन्च किया।
जो पूरे पाकिस्तान में कहीं भी एक्सेप्टेबल है, जहाँ भी वन लिंक का नेटवर्क है, लेकिन इंटरनेशनली आप इसे यूज़ नहीं कर सकते। अब वन लिंक इतना ज़्यादा ग्रो कर गया कि उसने पहले नेटवर्क से जो है वो अपना नेटवर्क बनाने के बाद अपना ब्रांड भी एक लॉन्च कर दिया पे पाक, और उसके बाद उसने जो है वो रिसेंटली काफ़ी सारी इम्प्रूवमेंट की सिस्टम ने। इम्प्रूवमेंट इसने क्या की कि बहुत ज़्यादा मसले होते हैं हमें जब जो भी हमारे इदारे हैं उनके चलान वगैरह पे करने के लिए, पेमेंट्स वगैरह की अदायगी करने के लिए, जैसे एफ पी एस सी और पी पी एस सी का आपको चलान अगर पे करना है तो आप वही पुराना सौ साल पुराना तरीका बत्ती से चलान लेते हैं, बैंक जाते हैं, लाइन में लगते हैं, पे करते हैं। अभी तक जो है वो कोई मैकेनिज्म इंट्रोड्यूस ही नहीं किया गया ना ना हुकूमती इदारों की तरफ से। अभी परसों चौथ मुझे एक पंजाब यूनिवर्सिटी का चलान पे करना था, तो मैं इस्लाम नेशनल बैंक की ब्रांच में गया, उन्होंने कहा ये इस्लामिक ब्रांच है, यहाँ नहीं हो सकता, मेन ब्रांच में जाएं। मेन ब्रांच में गया, उन्होंने कहा यहाँ भी नहीं हो सकता, आप फंड ट्रांसफ़र करें। तो हज़ार रुपये का चलान था और पाँच रुपये इजाफी फंड ट्रांसफ़र के चार्जेस हो गए। तो इतना ज़्यादा हम पीछे हैं। तो एन टी एस की अगर बात करें तो एन टी एस में भी हमेशा ये होता था कि इस्लामाबाद चलान भिजवाना पड़ता था, उसके बाद एन टी एस वालों को पेमेंट रिसीव होती थी, तो इस तरह से करके तो फिर वन बिलिंग के नाम से रिसेंटली एक ऐसी जो है वो पेमेंट सिस्टम उन इदारों के लिए इस वन लिंक नेटवर्क ने लॉन्च किया, जो आगे जाके मैं बताता हूँ किस तरह काम करता है।
जी, तो आपने एक एनिमेटेड वीडियो देखी कि किस तरह जो है वो वन बिल का कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया और वो कैसे काम करता है। शॉर्ट टर्म में मैं आपको बताता हूँ कि जैसे एनटीएस एक इदारा है, उसने आपसे फ़ीस लेनी है, तो आप एनटीएस की वेबसाइट पे जाएंगे, अपनी जो है वो डिटेल्स इंटर करेंगे तो एनटीएस आपको एक वन बिल के नाम से एक चलान इशू कर देगा। उस चलान के ऊपर इस तरह का जो है वो वन बिल का लोगो होगा और नीचे एक बार कोड नंबर होगा, इस तरह से ये बार कोड नंबर होगा, नीचे नंबर लिखा होगा और इस तरह से यहाँ पे लोगो होगा वन बिल का, और ये वन लिंक की तरफ से इशू किया जाएगा एनटीएस के साथ। अब आपके पास कोई भी बैंक है, आपके पास जो है वो कोई भी बैंक का अकाउंट, मोबाइल अकाउंट है, चाहे एचबीएल का है, चाहे एबीएल का है, यूबीएल का, कोई भी बैंक का अकाउंट है जो वन लिंक, जो बैंक वन लिंक का मेंबर है, आप अपने मोबाइल अकाउंट में जाएंगे, वहाँ पे ऑप्शन आ रही होगी पेमेंट्स में, पेमेंट्स में जाएंगे तो वहाँ ऑप्शन आ रही होगी वन बिल, वन बिल पे क्लिक करेंगे, ये वाला नंबर देंगे, जैसे ही आप ये नंबर वहाँ पे इंटर करेंगे तो वह आपका डाटा फेच कर लेगा वन लिंक नेटवर्क से। वहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, जैसे मेरा नाम आ जाएगा, मेरा सी एन आई से आ जाएगा और अमाउंट भी आ जाएगी कि इतने हंड्रेड है। वहाँ पे हम क्लिक करेंगे और वो पे हो जाएगा। जैसे हम अपनी एन टी एस का लॉगिन खोल के देखेंगे तो वहाँ पे लिखा आ जाएगा कि चलान वेरीफाइड एंड पेड। तो इस तरह से अब किसी को इस्लामाबाद जो है वो भेजना नहीं पड़ता डाक या पार्सल के हमारा चलान देखें, बल्कि आप ऑनलाइन ही कुछ ही मिनट्स में वेरीफाई हो जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट वन बिल की तर, की तरह पे लॉन्च किया गया और ये मुख्तलिफ इदारे या एंटिटीज़ जो हैं वो इसे टेक कर रही हैं और इस पे शिफ्ट हो रही हैं। तो होप्स ऑफ फ्यूचर में सरकारी इदारे भी इस पे शिफ्ट हो सकते हैं। सो, ये था वन लिंक का और उसके नेटवर्क का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट जो हमने डिस्कस किया। अब फाइनली हम जाते हैं दूसरी जो रेवोल्यूशन हुई है पास में, इजी पैसा, मोबी कैश, और इसके हवाले से हम एक शॉर्ट एनालिसिस करेंगे। सो, इस एनालिसिस से पहले मैं एक कॉन्सेप्ट के बारे में आपको बता देता हूँ कि 2013 की बात है कि जब एमसीबी ने एक कॉन्सेप्ट लॉन्च किया और उसने कहा कि अपने वॉलेट को जो है वो ई वॉलेट या मोबाइल वॉलेट में कन्वर्ट करें। 2012-13 में नया नया जो है वो एंड्रॉयड से हम नोकिया से एंड्रॉयड पे शिफ्ट हो रहे थे, सैमसंग रेवोल्यूशन लेके आया था, तो एमसीबी ने एक ऐप लॉन्च की और एक अकाउंट ऐसा यूनिक पाकिस्तान में लॉन्च किया। उसने कहा कि आपका मोबाइल नंबर ही आपका अकाउंट नंबर है। सिर्फ हमारी कोई भी ब्रांच विजिट करें और अपना आईडी कार्ड की कॉपी जमा करवाएं और उसी टाइम एक इंस्टेंटली आपको मोबाइल वैलेट दे दिया जाएगा और मोबाइल जो एक एमसीबी पे आपको एमसीबी लाइट के नाम से अकाउंट रजिस्टर कर दिया जाएगा। अब आपका अकाउंट नंबर क्या होगा? उन्होंने कहा कि आपका अकाउंट नंबर होगा आपका मोबाइल नंबर। आप पाकिस्तान में किसी भी एमसीबी की ब्रांच में जाएं, वहां पे आपने पैसे डिपॉजिट करने हैं, आप सिर्फ अपना मोबाइल नंबर बताएं और वो आपके मोबाइल नंबर के अगेंस्ट जो है वो पैसे डिपॉजिट कर देगी ब्रांच। तो ये कॉन्सेप्ट उन्होंने इस तरह लॉन्च किया कि अपने वैलेट को जो है वो मोबाइल वैलेट में कन्वर्ट करें और अपने अकाउंट को मोबाइल अकाउंट में कन्वर्ट करें। फर्स्ट टाइम ये पाकिस्तान में कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया गया और आपका स्मार्टफोन ही जो है वो आपका फ्यूचर का वैलेट है। अच्छा, अब थोड़ा सा ये इस कॉन्सेप्ट, ये मोबाइल अकाउंट पे आने से पहले हम डिस्कस कर लेते हैं इजी पैसा, जैज़ कैश और जितने भी दूसरे ये मर्चेंट्स हैं इनके बारे में। आपको शुरू में पता होगा कि 2010 से पहले पहले आप देखते होंगे कि इस तरह के मोबाइल कार्ड्स हुआ करते थे, इस तरह के हम सब ने यूज़ किए हैं। तो इन मोबाइल कार्ड से निजात दिलाने के लिए 2007 से पहले के अरसे में जो है वो टेलीनॉर एक कॉन्सेप्ट लेके आया फर्स्ट टाइम पाकिस्तान में, ताकि मोबाइल कार्ड जो है उन्हें रिप्लेस किया जा सके। वो कॉन्सेप्ट क्या था? वो कॉन्सेप्ट था इजी लोड, मतलब कि हम मोबाइल कार्ड लोड करते थे, तो उसने कहा कि मोबाइल कार्ड लोड करने की बजाय हम एक ऐसी सर्विस इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं जिसका नाम है इजी लोड, ताकि आप जो भी आपने लोड करना है, रिचार्ज करना इजीली आप कर लें। तो ये कॉन्सेप्ट काफ़ी हिट हुआ टेलीनॉर का, 2007 से पहले की बात है। तो बाकी तमाम कंपनीज ने जो भी थी, मोबिलिंक एंड बाकी सब, उन्होंने इससे कॉपी किया और सब ने अपना इजी लोड लॉन्च कर दिया। टेलीनॉर पायनियर था थोड़े ही अरसे में 2009 में इजी लोड के बाद वो उसी लफ्ज़ से मिलता जुलता एक फिर दोबारा ले आया कि अब इजी लोड तो हमने इंट्रोड्यूस करवाया, अब इजी पैसा, मतलब कि आसानी, इजी लोड के बाद इजी पैसा, कहीं भी पाकिस्तान में पैसे आपने भेजने हो तो आप मोबाइल नंबर के ऊपर इजीली या शनाख्ती कार्ड के ऊपर भेज सकते हैं। तो 2009 में ये इंट्रोड्यूस हुआ कंसेप्ट। अब ये इंट्रोड्यूस कैसे हुआ? पाकिस्तान में एक बैंकिंग लॉ का इशू है पाकिस्तान में, ये है कि कोई भी पाकिस्तान में पर्सन बैंक्स के अलावा, बैंक के अलावा कोई भी जो है वो इंसान, कोई भी इदारा जो है वो पैसे जो है वो डिपॉजिट नहीं कर सकता। पैसों का जो है वो लेन देन का, उसे रखना, उसे सेव करना, बैंक्स के अलावा कोई भी ये काम नहीं कर सकता। वैसे आप बिजनेस की ट्रांजैक्शन में तो अपनी कर सकते हैं, लेकिन वैसे जो है आप ये नहीं है कि पैसों की जो है वो सर्विसेज दें, पैसे ट्रांसफर करने की सर्विसेज दें, ये काम सिर्फ बैंक्स ही कर सकते हैं और कोई भी नहीं कर सकता। तो ये लिखा हुआ है बैंकिंग कंपनीज ऑर्डिनेंस 1962 में कि पाकिस्तान में जो भी पैसों का मामला होगा, एक्सचेंज का मामला होगा, लेन देन का मामला होगा, वो सिर्फ बैंक्स ही कर सकते हैं।
तो जब ये कॉन्सेप्ट था और जिस तरह इजी पैसा का कॉन्सेप्ट लॉन्च हुआ तो फिर कंपनीज को हाँ बैक पे अपना एक बैंक रखना पड़ा। बैंक रखना पड़ा तो टेलीनॉर जो है वो उसने तमीर बैंक, एक माइक्रो फाइनेंस बैंक था, उसके साथ एक एग्रीमेंट किया और फिर इजी पैसा की सर्विसेज जो है वो स्टार्ट की। इसी तरह मोबी लिंक ने भी उस टाइम पे वसीला माइक्रो फाइनेंस बैंक के साथ मिलकर जो है वो मोबी कैश की सर्विसेज स्टार्ट की। और इसी तरह जोंग ने जो है वो कोलैबोरेशन की अस्करी बैंक से और फिर टाइम पे के नाम से अपनी जो है वो एक मनी ट्रांसफरिंग जो है वो ब्रांड स्टार्ट की। तो बाद में ये इतना ज़्यादा हिट हुआ टेलीनोर का कि टेलीनोर ने ही तमीर बैंक जो है वो ख़रीद दिया और उसका नाम चेंज करके टेलीनोर माइक्रो फाइनेंस बैंक जो है रख दिया। और इसी तरह मोबीलिंक ने वसीला माइक्रो फाइनेंस बैंक को ख़रीदा था, बाद में इसका नाम चेंज करके जो आजकल आपको मिलता है Mobilink micro finance bank limited वो रख दिया। तो इस रेगुलेशन के अंडर इन सब कंपनीज के के लिए ज़रूरी था कि इनकी बैक पे एक बैंक हो, तो इस तरह इन्होंने बैंकों से कोलैबोरेशन की। अच्छा, अब बात करते हैं 2009 में शुरू हुआ इजी पैसा, उसके बाद 2010-11 में जो है वो मोबी कैश शुरू हुआ। इजी पैसा शुरू में काफ़ी ज़्यादा चलता था, मोबी कैश का लोगों को नहीं पता था। तो उसके बाद ये हुआ कि जो यू पैसा भी लॉन्च हुआ तो इनका नेटवर्क जो था वो 2012 तक बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया। ये सिर्फ मनी ट्रांसफरिंग को डील करते थे आईडी कार्ड पे या मोबाइल नंबर पे, क्योंकि उस टाइम दूसरे आम सादा मोबाइल होते थे। तो जैसे ही 2013 का ज़माना आया तो सबसे पहले जो मैंने आपको पीछे बताया तो पाइनियर था जिसने मोबाइल अकाउंट लॉन्च किया था एमसीबी ने, तो इस ये कॉन्सेप्ट को इन तमाम जो है वो इदारों ने कॉपी किया, इजी पैसा ने, जैज़ कैश ने, सबने कॉपी किया और मोबाइल अकाउंट भी एंड्रॉयड के आने के साथ ही इन्होंने इंट्रोड्यूस कर दिया। लेकिन ये बात याद रहे कि सबसे पहले ये कॉन्सेप्ट एमसीबी का ही था जो 2013 में उसने स्टार्ट किया था। तो ये थी एक पास्ट की पिछली दस पंद्रह सालों की जो है वो स्टोरी, किस तरह जो है वो वन लिंक का नेटवर्क इवॉल्व हुआ और किस तरह से जो है वो इजी पैसा इन सब का नेटवर्क जो है वो बैंकिंग सेक्टर में इवॉल्व हुआ। अब हम चलते हैं आगे की करंट एरा में क्या हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है इस फाइनेंशियल सेक्टर में बैंकिंग के हवाले से ख़ास तौर पे, और इनका सोल्यूशन क्या है और हुकूमत इन्हें सॉल्व करने के लिए क्या इकदाम कर रही है। सबसे पहले फॉर एग्जांपल के बात कर लेते हैं, आपने अगर फीस पेमेंट करनी है तो मेरी ही आप देख लें कि चार चार मैंने अकाउंट नंबर दिए हुए हैं कि कोई पर्सन जो है वो इधर आसानी समझे तो वो पैसे डिपॉजिट करवा सकता है, कोई जैज़ कैश में समझे डिपॉजिट करवा सकता है। तो यहाँ और हर बैंक जो है वो उसका अपना ही अलग अकाउंट नंबर का फॉर्मेट है, अपना ही अलग उसका अकाउंट का स्ट्रक्चर है कि बहुत सारे लोग जो है वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम जो है वो क्या करें।
और आसानी हमारे लिए कैसे हो। अब पाकिस्तान में इतने सारे बैंक्स हैं, ठीक है, हमारे पास आज के दौर में ऑनलाइन बैंकिंग है, ऑनलाइन पेमेंट ट्रांसफरिंग सर्विस है, लेकिन मैंने किसी को पैसे भिजवाने हो, अब इतने सारे बैंक्स हैं तो हर बैंक का अपना ही अकाउंट का फॉर्मेट है, हर बैंक का अपना ही अकाउंट का नंबर है, किसी का दस डिजिट का है, किसी का चौदह डिजिट का है, किसी का सोलह डिजिट का है। तो एक आम इंसान के लिए भी ये आसानी नहीं है कि वो आसानी से आज का डिजिटल दौर होता हुए भी जो है वो पैसे ट्रांसफ़र कर सके। पाकिस्तान में इस टाइम जो है वो थर्टी थ्री कमर्शियल बैंक्स हैं और ग्यारह जो है वो माइक्रो फाइनेंस बैंक्स हैं। तो अब हर बैंक का जो है वो अपना ही स्ट्रक्चर है अकाउंट अकाउंट का, अकाउंट नंबर का। अब इंटरनेशनली जो है वो इंटरनेशनली दुनिया भर में तो स्ट्रक्चर बिखरा हुआ है सारे अकाउंट्स का, तो उसे किस तरह इकट्ठा किया गया या उस पर क्या जो है वो दुनिया के तमाम जो बैंक्स हैं, जो जो तमाम बैंक्स की जो इदारा है जो उन्हें रन करता है इंटरनेशनल पेमेंट्स को, उनके गेटवेज को, उन्होंने मिल बैठ के एक डिसीजन लिया कि हम एक एक specific IBN number, international bank account number जो है वो इशू कर देते हैं हर बैंक को, ताकि पूरी दुनिया में कहीं भी आपने ट्रांजैक्शन करनी हो तो 24 से लेकर 34 डिजिट का आपके पास एक अकाउंट, जैसे मोबाइल की पूरी दुनिया में एक तय है कि हर कंट्री का एक कोड है, कोड के बाद उसका फिर डोमेस्टिक कोड है, डोमेस्टिक के बाद फिर लोकल है। तो इसी तरह बैंक का भी जो है वो एक तय किया गया कि एक इंटरनेशनल बैंक अकाउंट नंबर होगा जो 24 डिजिट से लेकर 34 डिजिट तक मैक्सिमम मैक्सिमम हो सकता है, जिसमें जो है वो कंट्री कोड भी होगा, फिर जो है वो उसका लोकल कोड भी होगा, फिर उसकी ब्रांच का भी कोड होगा, तो इजीली आप इसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो ये स्टेट बैंक ने भी पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट किया कॉन्सेप्ट, और अब दुनिया भर में तमाम बैंक जो हैं वो इस पैटर्न पे हैं और ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बन चुका है, इंटरनेशनल प्रैक्टिस बन चुकी है कि आईबीएन जो है वो हर बैंक का अवेलेबल है। जैसे ये देख सकते हैं आपके ये ये पी के सिक्सटी नाइन ये पाकिस्तान का कोड है, पाकिस्तान में एच ए डबल बी ये हबीब बैंक का कोड है कि पाकिस्तान का हबीब बैंक, एंड आगे फर्दर जो है वो अकाउंट नंबर है। तो इस तरह से जो है वो पूरी दुनिया के बैंक अकाउंट्स को एक ही स्टैंडर्ड में कन्वर्ट किया गया IBN international bank account number के कॉन्सेप्ट या अम्ब्रेला के अंडर, तो दुनिया भर में यह मसला सॉल्व हो गया।
अच्छा, अब थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव में, तो ये इशू सॉल्व हो गया आईबीएन के आने से। आईबीएन के आने से कोई मसला नहीं रहा। पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में फिर मैं वापस चलता हूँ, जैसे मैंने बताया कि डिफरेंट बैंक्स हैं, डिफरेंट नंबर्स हैं, तो अभी तक स्टिल इशू है। तो इसके बाद अब इंडियन पर्सपेक्टिव की थोड़ा सा बात कर लेते हैं। एक ही रिजर्व बैंक से हम इवॉल्व हुए हैं, हमारा दोनों का फाइनेंशियल स्ट्रक्चर पाकिस्तान और इंडिया बनने के बाद। तो इंडिया में तो सौ से ज़्यादा बैंक्स हैं, वहाँ पे तो बेतहाशा बैंक्स हैं, बहुत बड़ा मुल्क है। तो उन्होंने कैसे अपने इस सिस्टम को जो है वो चेंज किया, आसानी पैदा की। तो 2017 के आसपास उन्होंने इंडिया का जो रिजर्व बैंक है, यानी जो सेंट्रल बैंक है इंडिया का, उन्होंने कहा कि जितने भी बैंक्स हैं, जितने भी अकाउंट नंबर हैं, जितने भी उनके फॉर्मेट्स हैं, तो हम एक यूपीआई नंबर लेके आ रहे हैं, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस लेके आ रहे हैं। मतलब कोई भी आपका बैंक है, आपका कोई भी नंबर का पैटर्न है, लेकिन आप एक स्पेशल जो है वो एक खास UPI number, unified payment interface number आप इशू करेंगे और जिसके ज़रिए कोई भी बंदा इंडिया में किसी भी बैंक से एसोसिएट हो, वो उस यूपीआई को डालेगा अपने मोबाइल में और वो खुद ही ट्रेस कर लेगा ये किस बैंक का कौन सा अकाउंट है, ये यूपीआई उससे लिंक है, वो पैसे उस अकाउंट में इंस्टेंटली उसी वक्त जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएंगे। ये प्रोजेक्ट जो है वो डिज़ाइन किया गया National Payment Corporation of India ने, जो एक हिस्सा है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, और इंडियन बैंक बैंक एसोसिएशन जो है वो इसे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के साथ मिलकर जो है वो चला रही है इस प्रोजेक्ट को। ये यूपीआई काम क्या करता है, ये सबसे पहले कॉन्सेप्ट जो है वो आ, इंडिया के सेंट्रल बैंक ने 2017 में इवॉल्व किया और इस टाइम दुनिया में जो है वो इसे एक बहुत बड़ा सक्सेसफुल मॉडल माना जाता है। इतना सक्सेसफुल मॉडल के इंटरनेशनल जो कंपनीज थी जैसे वीज़ा एंड मास्टर कार्ड, तो इन्होंने वीज़ा एंड मास्टर कार्ड का भी शेयर जो है वो जो है वो सैकड़ों परसेंट जो है वो कम कर दिया इंडिया में, और सबसे ज़्यादा यूपीआई का ही शेयर है इस टाइम जो है, जो भी जितनी भी ट्रांजैक्शंस होती हैं, क्योंकि ये सबसे आसान मॉडल है। एक वीडियो की मदद से समझते हैं कि यूपीआई इंडिया के बैंकिंग सिस्टम में किस तरह काम करता है।
Welcome to the world of Unified Payments Interface, a world where all your payments are unified and simplified. Be it paying your utility bills, college fees, house rent, or even asking for payments. With UPI, everything is easy and instant and is available 24 into 7 and 365 days. What's more, UPI comes bundled with all its participating bank apps that gives you freedom to choose the best UPI app.
So what is UPI? Is it like an online account or is it like IMPS? Well, we'd say it's the best of both worlds. UPI links your bank account to a virtual payment address. Think of it like your super cool banking pet name, which means you don't have to remember account holder name, long account numbers, or IFSC codes. Simply pick a cool VPA and get ready for a cool way to bank. So what's so unique and special about UPI? Let's start with sending money. With UPI, you can just send money to anyone with a UPI VPA in just a single click. You can collect money too. That means UPI not only lets you make payments, but also ask for payments by just using VPA. Merchants can use this feature too. They can use UPI to ask for bills you have scheduled to pay. And as far as your convenience is concerned, UPI also allows you to share your bills. Lastly, we can also pay using the QR code. Now you can make your purchases by scanning a QR code at shops, restaurants, petrol pump, etc. through UPI. How secure is it? It's single-click two-factor authentication, which uses UPI PIN and mobile SIM to all UPI transactions, as secured and trustworthy as your bank transactions. So what are you waiting for? Download your banking app right now. Pick your unique VPA and make all your payments unified and simplified. And help your sabziwala or auto rickshaw wala to have his own virtual ID to do seamless transactions. Unified Payments Interface, powered by NPCI and member banks.
तो यहाँ पे आपने देखा है किस तरह जो है वो इंडिया में यूपीआई जो है वो काम कर रहा है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। सौ से ज़्यादा बैंक्स को जो है वो एक ही अकाउंट नंबर के नीचे ले आए, यूनिफाइड अकाउंट नंबर। और वहाँ पे तो और दूसरी बात यह है कि जो भी मर्चेंट है उसका भी एक एक ही आइडेंटिटी है वो जो बायर है वो कोई भी अकाउंट यूज़ करता है, किसी भी बैंक का यूज़ कर सकता है, मर्चेंट की आईडी देगा तो वो इजीली उसे पैसे जो है वो ट्रांसफ़र हो जाएंगे। और इंडिया बहुत सारे इस तरह के कॉन्सेप्ट्स पे पिछले कई सालों से, दस सालों से काम कर रहा है और उसने इम्प्लीमेंट किए हैं। ना सिर्फ ये बैंकिंग सेक्टर में बल्कि उसने एक स्लोगन दिया था one nation one tax number, and इसी तरह जो है one nation one tax system, and इसी तरह अभी काफ़ी सारे और वन नेशन के कॉन्सेप्ट पे जो है वो काफ़ी काम कर रहे हैं। सो ये एक एग्जाम्पल थी, दुनिया भर में इसे काफ़ी ज़्यादा जो है वो एक्नॉलेज किया गया इस कॉन्सेप्ट को और पैटर्न को।
सो, अब हम फाइनली पाकिस्तान के सिनेरियो में चलते हैं कि यहाँ पे अब जो है वो क्या लॉन्च किया जा रहा है स्टेट बैंक के द्वारा। रिसेंटली जो है वो स्टेट बैंक ने I think इसी कॉन्सेप्ट को देखते हुए जो इंडिया में लॉन्च हुआ, क्योंकि इतने सारे अकाउंट सिस्टम है यहाँ पे, इतने सारे अकाउंट नंबर, तो उन्होंने यहाँ पे सोचा कि एक ऐसा कॉन्सेप्ट लॉन्च किया जाए यूपीआई की तरफ पे, रास्त पेमेंट सिस्टम। अब रास्त का मतलब होता है उर्दू में सीधा रास्ता, सीधा बिल्कुल स्ट्रेट रास्ता। तो रास्त यानी कि पेमेंट, तो अब उन्होंने भी जैसे इंडिया में इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम लॉन्च किया गया, तो यहाँ भी उन्होंने इसे नाम दिया पाकिस्तान इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम, पल भर में, मुल्क भर में। अब ये काम कैसे करता है, ये पिछले ही महीने जो है वो लॉन्च किया गया है वज़ीर आज़म की तरफ से। अब आपका कोई भी अकाउंट हो, किसी भी बैंक में हो, चाहे आपका यूबीएल में अकाउंट है, एमसीबी में है या किसी भी और बैंक में है, आपका अकाउंट नंबर जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है वो तो रहेगा ही रहेगा, उसे नहीं छेड़ा जाएगा। लेकिन उस अकाउंट के टाइटल के ऊपर आपको एक रास्त आईडी इशू कर दी जाएगी। वो वो आईडी आपका मोबाइल नंबर भी हो सकता है या कोई और आप चूज करना चाहें या बैंक आपको कोई और देना चाहे तो वो वाली आईडी भी हो सकती है। तो उस आईडी के जरिए जो है वो, फॉर एग्जांपल मेरा एचबीएल में अकाउंट है तो मेरे पास रास्त की एचबीएल की एक आईडी होगी, वो इतने ही स्पेसिफिक डिजिट पे मुश्तमिल होगी। जैसे मैंने यहाँ पे ग्रीन किया हुआ है ऊपर, फॉर एग्जांपल मेरा एचबीएल में अकाउंट है तो मेरी रास्त आईडी ये है। अब आप चाहे कोई भी बैंक यूज़ करते हैं, कोई भी आप जो है वो इजी पैसा या कोई भी मोबाइल ऐप यूज़ करते हैं, तो आपको अब वहाँ पे जाके बैंक सेलेक्ट नहीं करना, वहाँ पे अकाउंट नंबर नहीं देना, बल्कि आप वहाँ पे ऑप्शन आ रही होगी रास्त पेमेंट की, सेंड पेमेंट। आप वहाँ पे ये इंटर करेंगे आईडी तो ये डायरेक्टली इंस्टेंटली मेरे एचबीएल अकाउंट में ही पैसे क्रेडिट हो जाएंगे। तो इस तरह हर अकाउंट के अगेंस्ट जो है वो रास्त आईडी आपको इशू की जाएगी स्टेट बैंक की तरफ से, और जितने भी मोबाइल वैलेट्स हैं उनके ऊपर भी फ्यूचर में ये इशू की जाएगी। तो ये पेमेंट सिस्टम रास्त जो है वो काम किस तरह कर रहा है, इसका क्या कॉन्सेप्ट है, तो हम देखते हैं इस एक अपकमिंग वीडियो में।
स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान हमेशा जदीद टेक्नोलॉजीज के साथ कदम से कदम मिलाकर चलता है। पाकिस्तान का पहला इंस्टेंट पेमेंट सिस्टम रास्त भी डिजिटल पाकिस्तान के लिए की जाने वाली हमारी कोशिशों में से एक है। रास्त है पेमेंट्स भेजने और वसूल करने का एक नया प्लेटफॉर्म जो कनेक्टेड है आपके बैंक से। अपनी मोबाइल ऐप, इंटरनेट बैंकिंग और ब्रांच काउंटर से फौरी और मुफ्त रकम भेजने के लिए रास्त की सहूलत इस्तेमाल करें। वैसे तो आप मुरवज्जा तरीके यानी आई बैन से भी रकम वसूल या भेज सकते हैं, लेकिन आपकी अदायगियों को मजीद आसान बनाने के लिए रास्त में मौजूद है रास्त आईडी का ऑप्शन, जिसको बनाकर आप अपने मोबाइल नंबर को अपने बैंक अकाउंट से लिंक कर सकते हैं।
यानी अब कोई बैंक अकाउंट नंबर या तवील आईबैन याद रखने की जरूरत नहीं। बस रास्त आईडी बनाएं और अपने मोबाइल नंबर पर पैसे वसूल करें। रास्त इस्तेमाल करने का तरीका, सबसे पहले अपने बैंक की मोबाइल ऐप या इंटरनेट बैंकिंग पर साइन इन करें। रास्त आईडी पर क्लिक करें। अपना अकाउंट नंबर मुंतखब करें जो आप अपनी रास्त आईडी के साथ लिंक करना चाहते हैं। साथ ही अपना मोबाइल फोन नंबर अपनी रास्त आईडी के तौर पर मुंतखब करें। इसके बाद लिंक पर क्लिक करें। इस तरह आपकी रास्त आईडी बन जाएगी और आपके अकाउंट से लिंक कर, कर दी जाएगी। रास्त के जरिए आप चंद मराहिल से ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अपनी बैंक की मोबाइल ऐप या इंटरनेट बैंकिंग को लॉग इन करें। रास्त आइकन पर क्लिक करें। फंड ट्रांसफर पर क्लिक करें। अपना अकाउंट मुंतखब करें जिससे आप रकम भेजना चाहते हैं। आईबैन या रास्त आईडी में से किसी एक को मुंतखब करें। रकम वसूल करने वाले की रास्त आईडी या आईबैन का इंदराज करें। रकम दर्ज करें। पेमेंट का मकसद मुंतखब करें। अगली स्क्रीन पर रकम वसूल करने वाले के अकाउंट टाइटल की तस्दीक कर लें ताकि आपको यकीन हो जाए कि आप सही अकाउंट में रकम भेज रहे हैं। अब आखिरी मरहले में अपनी ईमेल या एसएमएस के जरिए वसूल होने वाला ओटीपी दर्ज करें। आपकी ट्रांजैक्शन कामयाबी से मुकम्मल हो जाएगी। मराहिल की तरतीब सारिफ के बैंक के तरीक़ेकार के हिसाब से मुख्तलिफ हो सकती है। स्टेट बैंक हर पाकिस्तानी के लिए बना रहा है डिजिटल पेमेंट्स को फौरी, फ्री और आसान, ताकि आप पैसे भेजें रास्त से बराह रास्त। An initiative of State Bank of Pakistan. तो यूज करो रास्त, इतना बासहूलत कि क्या याद करोगे।
एग्जैक्टली स्टेट बैंक का कॉन्सेप्ट है कि रास्त से भेजें बराह रास्त, ताकि आपको हर्डल्स फेस करनी ना पड़े जो प्रीवियसली आप करते थे। अब फीचर्स क्या हैं रास्त के, सिस्टम कैसे काम करता है वो आपने देख लिया कि हर अकाउंट के अगेंस्ट जो है एक आईडी आपको रास्त आईडी के नाम से इशू की जाएगी। कोई भी बंदा किसी भी बैंक को यूज़ करते हुए इस रास्त आईडी को इंटर करके आपको पेमेंट सेंड कर सकेगा और आप भी इसी तरह किसी को भेज सकेंगे। सबसे पहले तो फिलहाल ये फ्री ऑफ चार्जेस है। हुकूमत कोई भी नई चीज़ लाती है अभी तो फ्री ऑफ चार्ज इसलिए करते हैं लाके ताकि लोगों को उसकी आदत हो जाए। जब आदत हो जाए तो बाद में फिर उनसे चार्जेस लेना शुरू कर देते हैं। जैसे यूट्यूब और जीमेल और दूसरी चीज़ें शुरू में फ्री थी, तो अभी कुछ हम, उसके बाद या एड्स दिखाई जाती हैं या चार्जेस जो है वो लिए जाते हैं। इसी तरह से जो है वो आई बी एन को रिप्लेस करना है पाकिस्तान में ताकि जो है वो आसानी के साथ पैसे हम भेज सकें। फास्ट है, इंस्टेंटली आप क्रेडिट कर सकते हैं पैसे किसी भी अकाउंट में, सिक्योर है, स्टेट बैंक के जो है वो सर्वर के ज़रिए ट्रांजैक्शन होगी ईटीसी। तो हम नेक्स्ट देखते हैं।
रास्त का स्ट्रक्चर क्या है? क्या रास्त सिर्फ जो है वो पर्सन टू पर्सन मतलब एक शख्स से दूसरे शख्स को जो है वो पैसे भेजने के लिए यूज़ होगी? नहीं। रास्त जो है वो स्टेट बैंक ने लॉन्च की है। फ्यूचर में जो है वो जो मर्चेंट्स हैं, जैसे मर्चेंट का मतलब है जैसे फॉर एग्जांपल मुख्तलिफ छोटे बिजनेसेस हैं, जैसे दराज वगैरह है, तो दराज भी जो है आप क्रेडिट कार्ड के ज़रिए पेमेंट्स लेते हैं, इजी के पैसा के ज़रिए लेते हैं, तो ये भी रास्त के ज़रिए पेमेंट एक्सेप्ट करेंगे। जो बड़े बिजनेसेस हैं और स्मॉल बिजनेस हैं वो उनकी एक अपनी रास्त आईडी होगी। For example I A R academy की एक अपनी रास्त आईडी है, हमें चार चार नंबर शो नहीं करने पड़ेंगे, एक अपनी रास्त आईडी होगी, तो आप किसी भी बैंक से किसी भी ऐप से जो है वो भेज सकेंगे पैसे। तो इसी तरह जो है वो कंज्यूमर को तो रास्त आईडी मिलेगी उसकी बैंक की तरफ से। ये चार इंटरनेट के ज़रिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, फ़ोन के ज़रिए भी, मोबाइल के ज़रिए भी और एजेंट के ज़रिए भी। जैसे इजी पैसा जैज़ कैश के एजेंट हैं, अब वो इजाफी तौर पर रास्त आईडी को भी डील करेंगे। तो रास्त जो है वो पार्टिसिपेंट्स कौन होंगे? एक तो बैंक्स होंगे, माइक्रो फाइनेंस जो है वो बिजनेस इंस्टीट्यूशंस होंगे जो रास्त का इस्तेमाल करेंगे, जैसे मुख्तलिफ जो है फाइनेंशियल इदारे हैं, मिसाल के तौर पे एफ बी आर अभी टैक्स की जो पेमेंट है वो ए टी एम के ज़रिए लेता है, फिर चलान P S I D issue करता है, फिर नेशनल बैंक पे फ़िलहाल हमारा स्ट्रक्चर है, दूसरे बैंक पे पेमेंट नेशनल बैंक को भेजते हैं, फिर वो वेरीफाई होती है। तो फ्यूचर में एफ बी आर की भी अपनी एक रास्त I D होगी, चलान जो है उस रास्त I D के अगेंस्ट जो है वो जनरेट होगा और इंस्टेंटली पेमेंट जो है वो डिपॉजिट हो जाएगी। और इसके अलावा जो गवर्नमेंट एंटिटीज़ हैं, जैसे आप देख रहे हैं F P S C, P P S C, कितनी दिक्कत होती है हमें पेमेंट करने में, फिर चलान जो है वो लेके जाएं सेंटर में, एंड चलान बहुत सारे लोगों के गुम हो गए अभी, तो फिर हलफनामा दें, तो ये सब चीज़ें ख़त्म करने के लिए डिजिटल आपके पास भी फुल रिकॉर्ड हो और एफ पी एस सी के पास भी हो, तो रास्त I D जो है वो इस तरह सरकारी इदारे भी जो है वो यूज़ करेंगे। तो ये फ़िलहाल उन तमाम प्रॉब्लम्स का सिंगल सोल्यूशन प्रोवाइड किया है इंडिया की तरफ पे हमारे स्टेट बैंक ने कि एक ही आईडी हो जिससे तमाम बैंक्स के ज़रिए पेमेंट्स जो है वो ट्रांसफ़र और सेंड की जा सके। अच्छा, एक और इनिशिएटिव भी इसके साथ जो है वो स्टेट बैंक ने लॉन्च किया है, उसके ऊपर फाइनली बात करते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इनोवेटिव है और फ्यूचर में इसकी ज़रूरत थी। ये जो प्रोग्राम है रास्त, इसे जो स्टेट बैंक का इनिशिएटिव है डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज, उसके अंडर रास्त को जो है वो लॉन्च किया गया और इसी का दूसरा जो प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया है डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज के अंडर, वो ये है कि पाकिस्तान में डिजिटल बैंक्स जो है वो वो स्टार्ट किए जा रहे हैं फ्यूचर में। फ्यूचर में जो है वो डिजिटल बैंक स्टार्ट किए जा रहे हैं, मतलब ऐसे बैंक्स शुरू किए जाएंगे जो फिजिकली एग्जिस्ट नहीं कर रहे होंगे, फुल फ्लैज जो है वो डिजिटली एग्जिस्ट कर रहे होंगे। पहले तो हम स्ट्रक्चर देखते हैं ना कि कोई भी बैंक है वो डिजिटली इस तरह कि फिजिकली भी एग्जिस्ट कर रहा है, उसका उसकी ब्रांचेज हैं, उसका हेड ऑफिस है और फिर डिजिटल इंटरनेट बैंकिंग भी प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन ये जो नए बैंक स्टेट बैंक की जानिब से शुरू किए जा रहे हैं, ये फुली डिजिटल होंगे, फिजिकल इनकी एग्जिस्टेंस कोई नहीं होगी, सिर्फ इनका एक हेड ऑफिस होगा पाकिस्तान के किसी शहर में, जो वहाँ पे जहाँ पे सर्वर और जहाँ पे सिस्टम और जहाँ पे इनकी मैनेजमेंट बैठेगी, जो ऑपरेट करेगी, इसकी कोई ब्रांच नहीं होगी और ये फुली तौर पे डिजिटल होगा। किस तरह होगा इसमें हम बात करते हैं। और इससे शुरू करने के मकसद क्या है स्टेट बैंक के। स्टेट बैंक अपनी साइट पे लिखता है सबसे पहले कि हमारा मकसद यह है कि उन एरियाज में जो है हम सर्विस प्रोवाइड कर सकें डिजिटल बैंकिंग के ज़रिए दूर दराज के एरियाज में, जहाँ पे अभी किसी बैंक की जो है वो ब्रांचेज जो है वो नहीं पहुँच सकी। और इसके अलावा वो कह रहे हैं कि अफोर्डेबल और कॉस्ट इफेक्टिव जो है फाइनेंशियल सर्विसेज हम प्रोवाइड कर सकें, इसलिए हम डिजिटल बैंक इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं। तो इनकरेज कर रहे हैं हम एप्लीकेशन का financial technology and innovation in banking. देखें उसी की वो बात कर रहे हैं कि जो फिनटेक है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी है, उसकी इनोवेशन या जिद्दत जो है वो हम लेके आ रहे हैं बैंकिंग सेक्टर में फिनटेक के ज़रिए, इसलिए हम पाकिस्तान में डिजिटल बैंक्स लॉन्च करने जा रहे हैं। और ये जो पुराने बैंक हैं जो उनका स्ट्रक्चर है उससे कई गुना जो तेज़ होंगे और फ्यूचर में जो प्रोस्पेक्टिव इश्यूज होंगे उन्हें ये टैकल करेंगे। और इसी तरह मुल्क भर में एक डिजिटल इकोसिस्टम भी जो है वो डिज़ाइन होगा डिजिटल बैंक्स के आने से। डिजिटल फाइनेंशियल दुनिया की एक नई जो है वो बिल्डिंग्स जो है वो डिजिटल फॉर्म में जो हमें फिजिकली दिखाई नहीं देंगी, लेकिन ऑनलाइन हमें वो भरपूर मुयस्सर होंगी, वो इंफ्रास्ट्रक्चर के ज़रिए, डिजिटल बैंकिंग के ज़रिए खड़ी की जा रही है। तो क्या इसमें स्टेट बैंक का मैकेनिज्म है? स्टेट बैंक कह रहा है कि थर्टी मार्च तक, इस महीने के लास्ट तक आप हमें एप्लीकेशन जमा करवा सकते हैं, जो भी पाकिस्तान में डिजिटल बैंक शुरू करना चाहता है। इस शुरू करने के लिए किसी भी बंदे के पास अगर डेढ़ अरब रुपए होंगे सिक्योरिटी के तौर पे, कैपिटल के तौर पे, तो वो डिजिटल बैंक शुरू कर सकता है। और शुरू में वो कह रहे हैं कि हम पांच बैंक्स को जो है, पांच बैंक्स को लाइसेंस देंगे। दो तरह के हम डिजिटल बैंक स्टार्ट करने जा रहे हैं। The first one is that digital retail bank and second is that digital full bank. Retail bank जैसे कि इजी पैसा, जैज़ कैश, रिटेलर्स की सूरत में मनी ट्रांसफर सिर्फ डील करते हैं, ये लोन वगैरह या बाकी दूसरी चीज़ें नहीं देते। तो पहले स्टेप में वो ये कह रहे हैं कि हम पांच लाइसेंसेस देंगे डिजिटल रिटेल बैंक के नाम से, डीआरबी के नाम से। और कुछ टेन्योर गुजरने के बाद, दो साल का टेन्योर कंप्लीट होने के बाद जो है वो इन्हें D R D F B digital full bank का लाइसेंस दे दिया जाएगा। डी एफ बी का मतलब ये कह सकते हैं हम कि जो फुली तौर पे जो, जो भी एक आम बैंक फंक्शंस करता है, मनी लेंडिंग करता है, लोन्स देता है, गाड़ियां लीजिंग पे देता है, जैज़ कैश वगैरह तो ऐसा कुछ नहीं कर रहे ना फिलहाल, तो गाड़ियां लीजिंग पे देता है जो है वो डिमांड ड्राफ्ट बना के देता है और बहुत सारी सर्विसेज देता है। तो इस तरह से वो कह रहे हैं कि दो साल के अरसे के बाद इन जो डिजिटल रिटेल बैंक्स हैं इन्हें D F B digital full bank में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, अगर ये टर्म्स को जो है वो फुलफिल करेंगे। मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है, मिनिमम सरमाया इसके लिए डेढ़ अरब रुपए जो है वो दरकार होगा और आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते वो चार अरब रुपए तक जो है वो चला जाएगा। और वैसे मैं आपको बताता चलूँ, जो कमर्शियल बैंक्स हैं जैसे कि मीज़ान बैंक है या दूसरे बैंक्स हैं, इनके लिए भी आ, मुझे जहाँ तक याद पड़ता है कुछ साल पहले की फिगर पंद्रह अरब रुपए जो है वो स्टेट बैंक को सिक्योरिटी रखवानी पड़ती है। पंद्रह अरब आप जमा करवाते हैं तो फिर आप जो है वो लाइसेंस ले सकते हैं बैंक स्टार्ट करने का और फिर आप मनी की लेन देन कर सकते हैं। और ये जो होगा ये इब्तदाई ट्रांजिशन फेज होगा, इब्तदाई मरहला होगा। और जैसे ही डिजिटल जो है वो रिटेल बैंक जो है वो ग्रेजुअली रिसीव, जैसे ही वो डी एफ आहिस्ता आहिस्ता फिर उसे जब ट्रांजिशन पीरियड ख़त्म हो जाएगा digital full bank full bank का उसे लाइसेंस मिल जाएगा, अगर वो तमाम कंडीशंस को, रिक्वायरमेंट्स को जो स्टेट बैंक की तरफ जानिब से जो है वो इम्पोज की जाएंगी उसे फॉलो करेगा तो। अच्छा, वो कह रहे हैं कि the this primary this framework is primarily design for setting up of new digital bank. ये जो बैंक्स हैं न्यू इनका जो हमारा जो स्ट्रक्चर है, जो हम ये चाह रहे हैं, स्टेट बैंक ये चाह रहा है कि ये नए डिजिटल बैंक्स जो हैं वो उन्हें सेटअप करने के लिए हमने ये फ्रेमवर्क या ये चीज़ जो है वो तय की है ताकि नए डिजिटल बैंक्स जो हैं वो पाकिस्तान में इस्टेब्लिश हों। However, based on variable business case and satisfactory digital financial services experience, traditional banks, microfinance banks may request SBP for conversion of their institution into a digital bank. अब वापिस आते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान में जो है वो जो पैसे जो है वो उसका जो लेन देन कर सकता है वो सिर्फ सिर्फ कोई ना कोई बैंक ही कर सकता है। इवन के बैंक की जो हर ब्रांच होती है वो स्टेट बैंक उसे लाइसेंस इशू करता है कि फ़लाँ इलाके में फ़लाँ जगह पे आप ये ब्रांच ओपन कर सकते हैं। और इवन के अगर ब्रांच का कोई काउंटर है जिससे कैश वसूल करना है, उस उसने काउंटर फॉर एग्जांपल काउंटर किसी मार्केट में जाके लगना है, तो उस काउंटर को वहां पे ले जाने के लिए भी स्टेट बैंक का जो है वो लाइसेंस जो है वो इशू होता है, तो फिर वो काउंटर एस्टेब्लिश होता है। तो इस तरह से फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल के तौर पे हम बात करते हैं कि एक नेशनल बैंक है या फिर एक एच बी एल बैंक है, हज का सीज़न है, तो वो चाह रहे हैं कि हाजियों को बैंक आके पैसे ना डिपॉजिट करवाने पड़े, कोई हम एयरपोर्ट के ऊपर जो है वो एक काउंटर जो है वो इस्टेब्लिश कर देते हैं। तो आपको ऐसे इस्टेब्लिश करने की इजाज़त नहीं है, आपको स्टेट बैंक से उस काउंटर को इस्टेब्लिश करने की परमिशन लेनी पड़ेगी एंड फिर आप इस्टेब्लिश करेंगे। क्योंकि पैसों का जो मामला है, पैसों को जो लोगों का पैसा आप अपने पास रिजर्व रखना, सेव रखना एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। और लोगों का पैसा अगर डूबता है तो उसका बराह रास्त बैक पे जो सिक्योरिटी है, गारंटी है, वो हुकूमत की है, तो जिम्मेदार हुकूमत है। तो इसलिए पाकिस्तान दुनिया का वो मुल्क है, वैसे तो बहुत चीज़ें यहाँ पे बेहतर नहीं है, लेकिन बैंकिंग रेगुलेशन दुनिया के बेस्ट यहाँ पे इम्प्लीमेंट है और बेस्ट स्टैंडर्ड जो है वो उन्हें फॉलो किया जा रहा है। इंडिया में आए रोज़ ऐसा होता है, हाँ दो तीन साल बाद ऐसे होता है कि कई बैंक जो है उनके बैंकरप्ट हो जाते हैं, डूब जाते हैं, फ्रॉड हो जाता है। लेकिन पाकिस्तान में इतने स्ट्रॉन्ग रेगुलेशन है कि कई साल सालों में, दहाइयों में भी एक एक भी बैंक जो है वो अभी फ़िलहाल दहाइयों बाद ही कोई डूबता है, फ़िलहाल कोई भी कई दहाइयों से डूबा नहीं है। ये सिर्फ है कि स्टेट बैंक के रेगुलेशन इतने स्ट्रॉन्ग है, वो आसानी से किसी को भी जो है वो परमिशन नहीं दे सकता पैसे से खेलने की। तो इसलिए जब इजी पैसा और बाकी जो कॉन्सेप्ट्स लॉन्च किए गए उसके पीछे वजह यही थी कि उनके बैक पे बैंक होगा तो फिर वो इजी पैसा और बाकी चीज़ें जो है वो ऑपरेट कर पाएंगे। फिर टेलीनोर ने तमीर बैंक से मुआहदा किया, बाद में उसका नाम उसे ख़रीद के नाम ही उसका टेलीनोर बैंक रख दिया। मोबीलिंक ने वसीला लिया, नाम बाद में मोबीलिंक बैंक रख दिया। You phone ने अपना एक you bank launch कर दिया। तो अब क्योंकि उन्होंने माइक्रो फाइनेंस बैंक एक छोटा बैंक होता है, माइक्रो का मतलब होता है छोटे कर्जे, जो दस लाख या उससे छोटे के कर्जे देते हैं वो माइक्रो फाइनेंस बैंक कहलाता है। तो इसलिए उन्होंने एक छोटे छोटे बैंक जो है वो अपनी बैग पे रख लिए। हालांकि उस टाइम अगर स्ट्रक्चर इंट्रोड्यूस होता है डिजिटल बैंक बैंक्स का, तो उन्हें ये माइक्रो फाइनेंस बैंक्स की सपोर्ट ही ना लेनी पड़ती, क्योंकि उनका तो सारा सेटअप ही डिजिटल है। तो अब अब स्टेट बैंक ये कह रहा है कि हम डिजिटल बैंक जो है वो हम ये चाह रहे हैं कि जो नए बैंक्स हैं, नए ये बैंक्स एस्टेब्लिश हों, लेकिन जो पास्ट में जिन लोगों का इस एरिया में एक्सपीरियंस है, डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज में एक्सपीरियंस है, तो वो भी रिक्वेस्ट हमसे कर सकते हैं कि अपने माइक्रो फाइनेंस बैंक्स को वो डिजिटल बैंक्स में कन्वर्ट करवा सकें। यानी इजी पैसा और जैज़ कैश वगैरह जो है वो, जो मोबीलिंक माइक्रो फाइनेंस और तमीर बैंक टेलीनोर बैंक है, तो ये अपने बैंक्स को डिजिटल बैंक्स में कन्वर्ट करवा सकते हैं और फ्यूचर में ये आपको बैंक इम्प्लीमेंट नज़र होते आएंगे। मार्च इसकी लास्ट डेट है, जो भी लोग अप्लाई करना चाहते हैं इन बैंक्स के लिए, जिनके पास इतना सरमाया है वो अप्लाई करेंगे। पांच लाइसेंसेस स्टेट बैंक शुरू में इशू करेगा और सितंबर में जो है वो सितंबर अक्टूबर में फाइनलाइज करके एप्लीकेशन जो है वो इन्हें लॉन्च करेगा। और इस पूरे छः महीने में मुख्तलिफ मरहलों से जो है वो इन तमाम एप्लीकेशंस को और जो इन्वेस्टर्स होंगे उन्हें गुजरना होगा। सो ये है जी फ्यूचर के डिजिटल, ये डिजिटल स्ट्रक्चर जो खड़ा होने जा रहा है डिजिटल बैंक की सूरत में। तो ये था हमारा आज का सेशन बैंकिंग के हवाले से ख़ास तौर पे। एंड अब यहाँ पे हम आते हैं कि आपके क्वेश्चंस और आंसर्स के ऊपर। सो आप अपने माइक अनम्यूट कर सकते हैं, जो भी आपका क्वेश्चन है वो आप आस्क कर सकते हैं।
अगर आपको कोई एरर फेस करना पड़ा है तो मुझे आप बता सकते हैं ताकि मैं उसे जो है वो यहाँ से हैंडल कर सकूँ।